के साथ बुलेटिन की कर रहे हैं शुरुआत। मध्य प्रदेश में इक्कीस सांसदों के टिकट बदले जा सकते हैं। बड़ी खबर, चौदह सांसदों के कट सकते हैं टिकट। दो बार से ज्यादा जो सांसद हैं उन्हें बदल सकती है bjp. तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सूत्र बता रहे हैं कि इस बात पर मंथन चल रहा है कि इक्कीस सांसदों के टिकट बदले जाएंगे, यानी कि lok sabha की उनतीस सीटें हैं मध्य प्रदेश के अंदर, अट्ठाईस सांसद bjp के हैं, तो अट्ठाईस में से इक्कीस सीट ऐसी हैं जहां पर नए उम्मीदवार होंगे। चौदह सांसद जिनके पत्ते कट सकते हैं, जो दो बार से ज्यादा समय से सांसद हैं उन्हें भी बदल सकती है bjp. तो एंटी इनकम्बेंसी की काट इस तरह ढूंढी गई है कि नए चेहरों को इन सीटों पर उतारा जाए। जहां पर दस साल से कोई सांसद है तो उस सीट को बदला जाए, उस सीट पर प्रत्याशी को बदला जाए। चौदह सांसद जिनके टिकट कट सकते हैं, यानी कि उन्हें रिपीट ना करने का फैसला bjp ले सकती है। तो आपको सारी जानकारियां दे रहे हैं। भोपाल से साध्वी प्रज्ञा ठाकुर का टिकट कट सकता है, इंदौर से शंकर लालवानी के टिकट पर भी कैंची चल सकती है, ग्वालियर से विवेक शेजवलकर, इनकी जगह पर कोई नया हो सकता है। सतना और रीवा में भी जो सांसद हैं उन्हें बदला जा सकता है। सागर से राज बहादुर सिंह के टिकट पर कैंची चल सकती है bjp अगर नया फॉर्मूला अपनाती है तो। बालाघाट से ढाल सिंह बिसेन को बदल सकती है bjp. विदिशा से रमाकांत भार्गव का टिकट भी यहां पर, उस पर भी असमंजस है। मंदसौर में सुधीर गुप्ता को हटा सकती है bjp. खरगोन से गजेंद्र सिंह पटेल की जगह कोई और हो सकता है उम्मीदवार। धार से छतर सिंह दरबार का टिकट भी काट सकती है bjp. प्रशांत कटारे हमारे सहयोगी फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं हमारे साथ। प्रशांत, ये नया फॉर्मूला bjp का कई सांसदों के टिकट पर मंडरा रहा है खतरा।
जी बिल्कुल, देखिए खतरा मंडरा रहा है। तो पहले जो सात सांसद जो चुनाव लड़े थे इनमें पांच जीते हैं, उनका लगभग तय है भाई, स्वाभाविक उनकी जगह कोई नया चेहरा होगा। दो ऐसे चेहरे जो विधानसभा चुनाव भी हार गए तो उनका टिकट भी कटना तय है। लेकिन अब आप ये मानिए कि जो जिनका जो जो सांसद वर्तमान में सांसद हैं, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं रहा है, उन उन लोगों के टिकट भी काटे जा सकते हैं।
एक और जो फैक्टर होगा वो होगा उम्र का पैरामीटर, जो बेहद नजदीक है। लगभग चौहत्तर के बाद bjp में कहें तो सियासत लगभग खत्म।
चौहत्तर के बाद bjp में कहें तो सियासत लगभग खत्म हो जाती है और उन उन चेहरों का टिकट भी कटेगा। दूसरा, कुछ ऐसे चेहरे भी हैं जहां बड़े लोगों का दावा है। उदाहरण के तौर पर ग्वालियर हम कहें या फिर गुना कहें, वहां बड़े लोगों का दावा है। सिंधिया का दावा है, दो जगह से नाम सिंधिया का चल रहा है, ग्वालियर से भी और गुना से भी। अब ये देखना होगा, अगर गुना से देते तो फिर के पी यादव का टिकट भी कट जाएगा। ग्वालियर से शेजवलकर का नाम लगभग तय माना जा रहा है। इसके अलावा कुछ और नाम है, छतर सिंह दरबार का नाम भी लिया जा रहा था कुछ। इसके अलावा डामोर का कहा भी कहा जा रहा है कि उनका टिकट भी काटा जा सकता है। कोई चूंकि अब bjp की कोशिश है कुछ नए लोगों को मौका देने की, उस लिहाज से अगर आप एक काउंट करेंगे तो लगभग ये आंकड़ा बीस के आसपास तक जा पहुंचता है, यानी बीस चेहरे हो सकता है आपको बदले हुए नजर आए। दूसरी तरफ कुछ और नए चेहरों को भी, या हो सकता है कि कुछ विधायकों में से भी मौका दे दिया जाए। भोपाल का अगर हम जिक्र करें, भोपाल में लगभग हर बार अगर हम पिछले कुछ चुनाव देखें तो हर बार चेहरा बदल जाता है। भोपाल से वर्तमान सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह का टिकट कटना भी तय माना जा रहा है और इस बार कोई नया चेहरा हो सकता है। हालांकि दो तीन चार नाम चल रहे हैं भोपाल से भी, हो सकता है कि उनमें से नरोत्तम मिश्रा जो विधानसभा चुनाव हार गए, लेकिन बड़े चेहरे हैं मध्य प्रदेश bjp के, राष्ट्रीय संगठन के भी बेहद नजदीक कहे जाते हैं, उनका नाम भी यहां तक कहें दो तीन जगह से अलग अलग जगह से चल रहा था। तो ऐसे कई नाम हैं जो जिन्हें एडजस्ट करने के लिए भी कई दूसरे चेहरों को कहें कि उनका टिकट कट सकता है। तो ये दूसरा एक ये भी है, जिनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी ज्यादा है, जिन चेहरों के खिलाफ, उनका टिकट कटना भी तय है। उदाहरण अगर हम देखें तो गुजरात में जब पूरी कैबिनेट बदल दी गई थी, इसके बाद जो नतीजे आपने देखे थे वो अप्रत्याशित नतीजे थे, अप्रत्याशित जीत bjp ने दर्ज की थी। तो एंटी इनकम्बेंसी से निपटने के लिए भी bjp का ये फॉर्मूला होता है। और अमूमन bjp में एक एक दूसरी बात और समझ लीजिए, जो लगातार कई बार से सांसद हैं, यानी कि उनका मंत्री पद के लिए भी दावा बढ़ जाता है, तीन बार, चार बार, पांच बार। अब ऐसे सांसदों का टिकट काट कर आप एक नए चेहरे को दे देंगे जो पहली बार सांसद चुनकर आता है, तो वो आपसे मंत्री पद का दावा भी नहीं कर पाएगा या फिर उसका दावा बनेगा भी नहीं। तो इस नजरिए से भी सोचिए कि जब केंद्रीय कैबिनेट दो हज़ार चौबीस में फिर से बनेगी तो फिर आपके सामने बहुत सारे विकल्प होंगे। आपके सामने विकल्प होगा कि जो पहली बार है उनको आपको जरूरी नहीं है, आप पर प्रेशर नहीं है कि आपको उन्हें।
तो प्रशांत, कह सकते हैं कि एक तीर से कई निशाने bjp इस फॉर्मूले के साथ, इस नए फॉर्मूले के साथ साध सकती है। बहुत शुक्रिया, जो भी डेवलपमेंट होगी आप नजर बना के रखिएगा, हम आपसे आगे भी अपडेट देते रहेंगे। और लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ी खबर यह भी है कि bjp कल सौ से एक सौ बीस उम्मीदवारों के बीच जो नाम है वो लिस्ट जारी कर सकती है। चुनाव कमेटी की दिल्ली में पहली बैठक होगी। प्रधानमंत्री मोदी, amit shah इस बैठक में शामिल होंगे। करीब एक सौ बीस उम्मीदवार जिनके नाम सामने कल आ सकते हैं। चुनाव कमेटी की दिल्ली में कल पहली बैठक होने जा रही है और इस पहली बैठक के बाद ये माना जा रहा है कि एक सौ बीस सीट पर, पूरे देश भर की एक सौ बीस सीटों पर उम्मीदवार कल अपने अनाउंस कर सकती है bjp. तो गहमा गहमी तेज है हर राज्य के अंदर, जो bjp संगठन जिस तरह से काम कर रहा है उम्मीदवारों के नामों को लेकर। और कल दिल्ली में पहली बैठक ये होने जा रही है और इस पहली बैठक में bjp इस बैठक के बाद एक सौ बीस, सौ से एक सौ बीस के बीच जो उम्मीदवार हैं उनके नाम अनाउंस कर सकती है। चुनाव कमेटी की इस पहली बैठक में कल प्रधानमंत्री मोदी भी मौजूद रहेंगे और amit shah भी मौजूद रहेंगे। तो बड़ी बैठक, बड़ी तस्वीर कल निकलकर सामने आ सकती है। इससे पहले हमने आपको बताया किस तरीके से नामों पर मंथन चल रहा है और मध्य प्रदेश के अंदर सिटिंग एमपीज जो है उनका टिकट कट सकता है। इसके अलावा भी जहां जहां लंबे समय से कोई चेहरा सांसद बना हुआ है तो वहां उस सीट पर परफॉर्मेंस को देखा जाएगा और साथ ही एंटी इनकम्बेंसी का सॉल्यूशन bjp ऐसे ढूंढ सकती है कि चेहरे को रिप्लेस कर दिया जाए, यानी कि उस सीट से कोई और चेहरा उतार दिया जाए। अनूप गुप्ता हमारे सहयोगी फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। अनूप, खबर यह है कि करीब एक सौ बीस उम्मीदवारों के नाम कल bjp अनाउंस कर सकती है।
बिल्कुल, देखिए कल मुख्य चुनाव समिति की बैठक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी अध्यक्ष jp nadda की अध्यक्षता में बैठक होगी और जो सूत्र बता रहे हैं उसके मुताबिक bjp जिन सीटों को अब तक जीत नहीं पाई है उन सीटों पर कल चर्चा करेगी, मंथन करेगी और उसका पूरा जो लिस्ट है वो एक तरह से पैनल तैयार है, उसके नामों की घोषणा जो है वो आ, कल देर शाम या फिर परसों जो है सुबह में कर दिया जाएगा। और वो सूत्र बता रहे हैं तकरीबन सौ से एक सौ बीस सीटों का लक्ष्य bjp ने बनाया है। वो ये वो, वो सीटें हैं जिसको bjp अब तक जीत नहीं पाई है, जहां पर लड़ने के बाद वो दूसरे या तीसरे पोजीशन पे अब तक bjp रही है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि जो लिस्ट जारी होगा bjp की तरफ से, चूंकि अभी चुनाव के तारीखों की घोषणा नहीं हुई है, उससे पहले ही ये लिस्ट जारी कर दी जाएगी। एक तरह से विपक्ष पर मनोवैज्ञानिक बढ़त बढ़ाने की कोशिश bjp की होगी और उस लिस्ट में पहला नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का होगा, गृह मंत्री amit shah का होगा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का होगा और कुछ बड़े दिग्गज नेताओं के भी नाम इसमें होंगे। इसके अलावा हारी हुई सीटों पर अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा भी bjp करेगी। जी।
जी, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए।